फसल बीमा की परेशानियों से किसानों को छुटकारा मिल ही नहीं रहा था कि सरकारी समितियों से जुड़े किसानों को मिल रहे खाद बीज में भी भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी का एक और मामला सामने आया है। बता दें कि पहले से ही किसान फसल बीमा योजना से परेशान हैं। कुछ किसानों का 2019 का बीमा डला तो कुछ किसान बीमा राशि से वंचित रह गए हैं। मध्य प्रदेश के देवास जिले में ग्राम डाबरी में जिला सरकारी बैंक, जिसे किसान सोसाइटी बैंक के नाम से जाना जाता है, वह किसानों के साथ हो रहे भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। बताया जा रहा है कि यहाँ 50 किलो खाद के नाम से बैंक ने किसानों से पैसे लिए हैं, लेकिन खाद की बोरी में केवल 44 किलोग्राम खाद ही निकल रहा है, जबकि खाद की बोरी पर 50 किलोग्राम साफ तौर पर लिखा हुआ है। हमारे संवाददाता ने जब इस भ्रष्टाचार के मामले में किसान यूनियन अध्यक्ष किशोर गोलिया से बात की तो सुनिए क्या है उनका कहना।
जो किसानों का मामला चल रहा है, वैसे किसान परेशान है, बीमा नहीं डला उनका। बहुत सारे गाँव है, बहुत सारी पंचायत छूटी हुई है, जैसे तिवड़ा हो गया, जिया गाँव हो गया, बीजापुर हो गया, बीजल गाँव हो गया, बहुत सारे किसान हैं जिनका बीमा अभी नहीं डला, वंचित रह गए हैं वो। उसके बावजूद अभी एक मामला सामने आया डाबरी का, जिसमें एक किसान ने खाद लिया, पचास किलो के उसने पैसे दिए, पचास किलो की पैकिंग में खाद आता, लेकिन वो चौवालीस किलो ही निकल रहा। तो उस विषय में आप क्या कहोगे?
बीमे को लेकर सरकार गुमराह कर रही है। और रही बात इस खाद के बारे में तो शिवराज सरकार जो है लूटने की नीति बना रही है। किसानों को कैसा लूटा जाए, ये लगातार शिवराज सरकार नीति बना रही है। और उसमें आपने देखा कि अभी डाबरी सोसाइटी से किसान ने आईपीएल का डीएपी लेके गया और डीएपी में वज़न जो लिखा हुआ था वो 50 किलो लिखा हुआ था, लेकिन उसको जब घर जाके तोला तो उसमें चौवालीस किलो खाद निकला। कुछ दिन पहले जैसे ही सरकार की वापसी हुई शिवराज सरकार की, तब सरकार ने ट्वीट करके कहा था कि अमानक स्तर के खाद बीज और दवाई पर अगर अमानक स्तर के खाद बीज दवाई पर कोई अगर विक्रेता पाया जाता है या कंपनी अगर कोई अमानक स्तर की विक्रे खाद बीज या दवाई को बेचती है तो इसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो मैं शिवराज सरकार को आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि आईपीएल के इस खाद में जो 50 किलो की बोरी के नाम को करके बेचा गया और उसमें चौवालीस किलो निकला है तो इस आईपीएल कंपनी के खिलाफ आप कायम कायमी करें और अगर आप अपनी बात पर कायम हो तो फिर इसके खिलाफ कार्रवाई करें और इस ऐसी लूट से किसानों को बचाएँ।
सोचने वाली बात है कि अगर एक बोरी में पाँच छः किलो का गोलमाल किया जा रहा है तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितना घपला किया जा रहा होगा। अब देखना यह है कि आखिर कब ऐसे भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी वाले मामलों में सरकार की आँखें खुलेंगी और उन भ्रष्ट लोगों पर कार्रवाई होगी।
ऐसी ही पैनी खबरों पर हम रखते हैं नज़र, इसलिए देखते रहिए Akhbar Jagat. फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीजिए इंतज़ार।